बिस्मलायरमाने रहीम अससलाम वालेकुम कैसे हैं आप सब उमीद करती हूँ आप सब ठीक होँगे होश होँगे आज हम बना रहे हैं मेंगो कस्टड आइस क्रीम बहुत मज़े की और डेस्टी बनती है तो इसके लिए जो चीदें चाहिए वो हम आपको बताते हैं यहां हमन करेंगे और जमी हुई होनी चाहिए ठंडी होनी चाहिए दो टेवलिस्पॉन कस्टड पोडर लिया है मेको स्लेवर में एक प्याली चीनी ली है विपिंग क्रिम में भी चीनी होती है तो इसलिए चीनी यां हर्द विरायका डालेंगे यह जितना आपको मिठा पसंद हो दूद को हमने अच्छीता से पका लिया है अब इसके अंदर हम चीनी एड करेंगे जिनी डालने के बाद हम 2-3 नित पकाएंगे ताकि चीनी अच्छीता से दूद में डिजॉल्फ हो जाए हम कस्टडेट करेंगे, कस्टड को हम दूट के साथ गोली में और ठंडा होना चाहिए गरम नहीं होना चाहिए यहां हम इसमें कस्टर्डेट करेंगे और साथ साथ में इसको हम चम्मच चलाते जाएंगे ताकि गिठलिया ना बने बस हमें इतना ही कस्टर्ड डालना है और इसको हमें 2-3 मिनिट पकाना है ताकि यह गाड़ा हो जाए और फिलेम हम इसका बंद कर देंगे क्योंकि हमें ये बिल्कुल ठंडा चाहिए नीम गरम भी नहीं होना चाहिए अगर ये नीम गरम भी होगा तो जो विपिंग कीरीम है वो बीट नहीं होगी और सारी जो कीरीम हमारी वो खराब हो जाएगी क्रिम को भी अच्छी तरह से बीट कर लिया है आप कस्टड को हम अच्छी तरह से बीट करेंगे मेंगो प्यूरी के साथ ताके कस्टड में कोई लंस ना हो कोई गितली ना हो वह अच्छी तरह से इसको हम चमज की वादा से ही बीट करेंगे यहां हमने कस्टड को अच्छी तरह से बीट कर लिया है और आप देख सकते हैं कितना क्रीमी यह बन चुका है अब इसको हम मिलाएंगे किरिम में जो हमने विप करके रखी है और हलके हासे से हम फॉल्ड करेंगे इसी तरह से दूसरा भी डाल देंगे जो हमने बचाया है यहां हमने कस्टड को पूरा कर दिया है किरिम के अंदर और आप देख सकते हैं कितना अच्छा और किरिमी यह टेक्स्चार बना है आइस क्रीम का अब इसे हम आइस क्रीम के बॉक्स में डालेंगे ऐर टाइट बॉक्स जो होगत है उसके अंदर डालेंगे सारा डाल देंगे आइस क्रीम का बेटर और इसको मच्छी दाँ से टेप करेंगे और कवर करके रख देंगे जमने के लिए बहुत सिंपल और इजी रेसिपी है आप लोग ज़रूर इसको बनाईएगा तो यहां हमने बटर पेपर लिया है इसके ओपर हम वो रखेंगे अब इसको हम इसके कवर के साथ कवर कर देंगे अब इसको रख देंगे ओवरनाइट के लिए यह आठ से नो घंटे के लिए आप इसे फिरिज में रख रकते हैं जमने के लिए तो यहां हम आइस क्रीम को निकाल लेंगे फिरिज के अंदर से और आप देख सकते हैं हमारी जो आइस क्रीम है वो बिल्कुल रेडी हो चुकी है तो यहां इसे हम चमच की मदश से निकालेंगे तो यहां हमारी जो आइस क्रीम है वो रेडी हो चुकी है उपर से हमने थोड़े से इसमें काजू और बदाम डाले हैं बहुत मदेगी और टेस्टी बनी है तो आप इस रेसिपी को ज़रूर बनाईएगा ज़रूर ट्राय करिएगा और मुझे ज़रूर बताईगा कैसी बनी ह अगर आपको मेरी वीडियो मेरे से पसंद आईए तो इसे लाइक करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को फुल वोच किया करें बेल आइकोन के बटन को ज़रूर प्रेस करें अपना बहुत सारा खया रखें मुझे भी दूआ में याद रखें अ लाद भीडियो